हैलो दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको बताने बला हूँ अगर आप किसी से बात कर रहे हैं अगर हम पाउर बटन दबाते हैं या गलती से पाउर बटन दब जाता है जैसे कि दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आप यह पर पाउर बटन दबाया तो यहाँ प आपको यहाँ पर इक option मिलेगा additional settings, आपको additional settings पर क्लिक कर दिना है, क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है, नीचे में आपको यहाँ पर इक option मिलेगा accessibility, आपको accessibility पर क्लिक कर दिना है, क्लिक करने के आए कि दोस्तों आपके phone में एक और setting होगा, जो कि यहाँ पर आपको setting द देख सकते हैं Power button end call दूस्तों यह सेटिंग है और दूसटों इहां पिर ओन होगा तो आपको इस सेटिंग को off कर दितना है सेटिंग को off करने के बाद उसके बाद में एक search bar का option दिखाई दे रहा होगा आपको search bar पर click करना है click करने के बाद यहां पर आपको type करना है power तो चलिए हम यहां पर power type कर देते हैं power type करने के बाद यहां पर आपको setting दिखाई देगा power button end call तो यहां से आप setting कर सकते हैं अब दोस्तों यहां से आपको बाएक आजाना है बाएक आने के बाद hyOD मैं आपको चेक कर के दिखा देता हूं तो मैं यापको डालर को open करता हूं और मैं यहाँ पर कॉल कर देता हूं तो प्रवरलम solve हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मैंने किया और यहां पे मैं power button पर यहां पर प्रेस करता हanter है भी call यहां पर सुल्ब हो चुका है दूस्तो अगर आप किसे को कॉल कर रहे हैं power button दबाने से कॉल कर जाता है तो इस तरीके से आप प्रोब्लम को सोल्व कर सकते हैं दुस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को जरू सस्क्राइब करें धन्यवाद जहिंद बंद मातरम